Hello everyone, welcome to geology concepts. मैं हूं अजीत कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा वीकली करंट अफेयर सीरीज, जिसके अंदर ये October के थर्ड वीक का फर्स्ट लेक्चर है। इसके अंदर कुछ हमने टॉपिक्स लिए हैं जो इस तरीके से हैं। द फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन का था उसके अंदर उसको फिर से रिव्यू करने की बात हो रही है, तो इसलिए हमने इसको यहाँ पे लिया है। राइट टू प्राइवेसी, अगेन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसके लिए यहाँ पे है। काला नमक राइस एक नई राइस की वैरायटी है, इसके बारे में बात की जाएगी। Then commercial cultivation of GM mustard, तो इसके बारे में बात की जाएगी क्योंकि ये दूसरा जो जीएम क्रॉप जो कमर्शियली कल्टीवेट किया जाएगा इंडिया के अंदर, वो ये दूसरा है। इसके पहले बीटी कॉटन था। देन इंडियन करेंसी जो इसके बारे में अभी इसके कॉन्टेक्स्ट ये है कि अभी श्री अरविंद केजरीवाल जो हमारे दिल्ली के सीएम हैं, उन्होंने रिसेंटली ये बात कही थी कि जो नोट्स हैं हमारे करेंसी नोट्स है उस पर लक्ष्मी जी की फ़ोटो होनी चाहिए। देन पोलियो इरेडिकेशन, पोलियो के बारे में बात की जाएगी। नाविक जो हमारा नेविगेशन सिस्टम है उसके बारे में हम बात करेंगे। Pillars of creation, James Webb telescope, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि ये एग्जाम में आने के चांसेस के हैं। तो इलेक्टोरल बॉन्ड्स ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये अक्सर न्यूज़ में रहता है, तो इससे क्वेश्चन कभी भी आ सकता है, तो ये हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। देन फास्टर एक सुप्रीम कोर्ट का इनिशिएटिव है, तो इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि ये एक नया इनिशिएटिव है सुप्रीम कोर्ट का, तो इसके बारे में हमें पता होना चाहिए, राइट। देन अब देखते हैं हम एक एक करके सबको। द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट वो जो है ये क्या है, इसको एक्चुअली समझने से पहले हमें थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड को समझना होगा कि आखिर फर्स्ट अमेंडमेंट जो था वो क्यों था और सीन क्या था। सी जो एक्चुअली जब हमारे हमारे को जब फ्रीडम मिली उस समय, जो हमें जो आज़ादी मिली उस समय हम जो हमारा जो जो एक नेशनल नेशनल लेवल का जो पॉलिटिक्स था वो सोशलिस्ट टाइप का था, ठीक है ना, क्योंकि आ, हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर यानी कि श्री जवाहरलाल नेहरू एंड सुभाष चंद्र बोस एंड ये सब जो लोग थे, बाकी उनके जो कॉमरेड्स थे, ये सारे सोशलिस्ट थे, राइट। ये लोग सोशलिस्ट थे एंड दे वर सोशलिस्ट, ठीक है ना। और आज़ादी के बाद हमारी जो आ, हमारे को हमारी जो क्लोजनेस थी रशिया के साथ उसको लेकर के, और क्योंकि हमें जो रूल कर रहे थे वो लोग कैपिटलिस्ट थे, जो जो इंग्लैंड थी, जो ब्रिटिश जो हमारे ऊपर रूल कर रहे थे वो कैपिटलिस्ट थे। तो क्योंकि कैपिटलिस्ट ने हमारे ऊपर रूल किया था तो ऑब्वियसली इसकी बात होती है कि जिससे हमें आज़ादी मिली है हम उसकी तरफ ना जाके हम सोशलिज्म की तरफ जाएंगे। तो जो इंडियन की जो इंडियन पॉलिटी थी वो थोड़ी सोशलिज्म की तरफ चली गई थी, राइट। और बाद में हमने ये भी देखा कि जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट है उसके अंदर फिर हमने सोशलिस्ट वर्ल्ड वर्ड भी हमने डाल दिया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, क्योंकि ये शुरू से ही ये जो ट्रेंड था सोशलिज्म का वो इंडिया में था, राइट। तो जो अब क्योंकि हमें ये भी पता है कि परमानेंट सेटलमेंट वाली जो इशू है, जमींदारी जो इशू है, जमींदारी सिस्टम जो था बंगाल प्रेसिडेंसी में वो काफ़ी रैम्पेंट था। तो वहाँ पे क्या कि कुछ ही लोगों के पास बहुत सारी ज़मीन थी, और आज़ादी के बाद क्योंकि जब सोशलिज्म ये कहता है कि इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रॉपर्टी और इस तरह की चीज़ें, तो उसके लिए फिर जो लैंड डिस्ट्रीब्यूशन था उसको करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। और आर्टिकल 19 के अंदर Sorry not article 19 actually जो लैंड जो हमारा था आर्टिकल 31 में, उसमें जो लैंड था वो एक प्राइवेट प्रॉपर्टी यानी प्राइवेट प्रॉपर्टी जो थी वो एक फंडामेंटल राइट थी, ठीक है ना? तो फंडामेंटल राइट जो था उसकी वजह से लैंड जो गवर्नमेंट ले नहीं पा रही थी लोगों से तो इसलिए गवर्नमेंट ने क्या किया कि फ़र्स्ट अमेंडमेंट लाया, जो मेन मोटिव था उसका, ठीक है ना? जो फ़र्स्ट अमेंडमेंट लाया और उसमें जो जो लैंड से रिलेटेड जो भी इश्यूज़ थे उसको नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया, यानी कि नाइन्थ शेड्यूल भी फ़र्स्ट अमेंडमेंट से ही आया है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि नाइन्थ शेड्यूल किस अमेंडमेंट से जोड़ा गया था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और नाइन्थ शेड्यूल का मतलब ये होता है कि पार्लियामेंट ने ये डिसाइड किया कि हम कुछ लॉज ऐसे होंगे जो नाइन्थ शेड्यूल में डाल देंगे और उसके ऊपर कोई जुडिशियल रिव्यू नहीं होगी। जुडिशियल रिव्यू का मतलब होता है कि वो मैटर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाएगा और जुडिशरी उस मैटर पे इंटरफेयर नहीं करेगी, ठीक है ना। इसका बेसिक मतलब ये था। तो लैंड जो जो लैंड डिस्ट्रीब्यूशन का यानी कि लैंड रिफॉर्म्स का जो इशू था उसको नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया गया, यानी कि आर्टिकल 31 जो है उसको नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया गया। और जो जो राइट टू प्रॉपर्टी है वो एक्चुअली बाद में जा करके जो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट होता है, ठीक है ना, 1978 में, उसमें ये जो राइट टू प्रॉपर्टी है वो बन जाती है कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, यानी फंडामेंटल राइट नहीं रह के अब वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हो जाती है। और ये 1944 में होता, सॉरी 1978 में होता है फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के थ्रू। तो ये सारी मैटर्स थे फ़र्स्ट अमेंडमेंट को लेकर के। इसमें और भी सारी बातें हैं एक्चुअली, हम और भी अगर डीप में जाएँ इसमें तो हमें सिर्फ एक चीज समझ में आएगा कि फर्स्ट अमेंडमेंट में एक्चुअली जो जो हमारी बहस चल रही थी सुप्रीम कोर्ट एंड यानी judiciary and parliament, legislative legislative legislature and judiciary के बीच में जो जो टक्कर थी वो इस बात को लेकर के लॉ क्या है, ठीक है ना, किसको लॉ माना जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, क्योंकि जब एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो जाता है तो क्या वो एक लॉ होगा या नहीं होगा, राइट। तो इसी बात को लेकर के बहस चल रही थी, हम उसमें डिटेल में नहीं जाएँगे। जो हमें जानने वाली बात यह है कि फर्स्ट अमेंडमेंट से ही नाइन्थ शेड्यूल जोड़ा गया था कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, और उस समय तक ये ऐसा माना जाता था कि ऐसा ये था प्रोविजन था कि नाइन्थ शेड्यूल में जो भी रखा जाएगा वो जुडिशियल रिव्यू उस पर नहीं होगी। लेकिन बाद में इस पर जुडिशरी ने फिर से अपना डिसीजन दिया है और ये कहा है कि नाइन्थ शेड्यूल में भी जो लॉज या फिर कोई भी आर्टिकल अगर रखा जाता है, सॉरी, तो वो जुडिशियल रिव्यू से वंचित नहीं रह पाएगा, उस पर भी, उसके ऊपर भी जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट जाता है। तो I hope कि आप बेसिक स्ट्रक्चर समझते हैं, जो बेसिक स्ट्रक्चर या बेसिक फीचर ऐसा कह सकते हैं, ठीक है ना, बेसिक स्ट्रक्चर। ये केशवानंदा भारती केस से बेसिक स्ट्रक्चर का जो आइडिया है वो आता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, राइट। तो ये सारी बातें हमारे को फर्स्ट अमेंडमेंट में देखने को मिलती है। ये 1951 में आता है और उस समय की जो प्रोविजनल पार्लियामेंट है, यानी कि उस समय इलेक्शन हुआ नहीं है, राइट ना, जो जब फर्स्ट जनरल इलेक्शन होता है उसके पहले ही ये सारा कुछ हो जाता है, क्योंकि जो फर्स्ट इलेक्शन होने वाला होता है उसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि लोगों को उससे पहले ही लैंड रिफॉर्म का जो इशू है वो सेटल कर दिया जाए, ठीक है। तो land reform was the main cause of the first amendment, ठीक है।
देख नेक्स्ट टॉपिक है वो राइट टू प्राइवेसी का है, ठीक है ना। तो इसका कॉन्टेक्स्ट में ये हम नहीं जाएँगे, हम ये देखते हैं कि राइट टू प्राइवेसी आखिर है क्या और ये किस के, किन केसेस से आती है। तो 2017 में ये Puttaswamy case, Puttaswamy versus Union of India, ये एक केस होती है सुप्रीम कोर्ट में, और उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि अंडर आर्टिकल 21 जो राइट टू प्राइवेसी है वो एक फंडामेंटल राइट है, ठीक है ना। फंडामेंटल राइट का मतलब ही होता है कि कोई भी लॉ उसको ब्रीच नहीं कर सकती, और अगर ऐसा होता है कोई भी एग्जीक्यूटिव या पार्लियामेंट्री एग्जीक्यूटिव लॉ जो होता है, एग्जीक्यूटिव एक्शन, लॉ नहीं कह सकते, executive action, executive action and legislative action, दो तरीके की चीजें हो सकती हैं, ठीक है ना। लेजिस्लेटिव एक्शन, एग्जीक्यूटिव एक्शन का मतलब होता है जो रूलिंग पार्टी है वो, अगर रूलिंग पार्टी भी नहीं, एग्जीक्यूटिव का मतलब होता है कि जो पावर में है, ठीक है ना, जो लोग अभी रूल कर रहे हैं वो एग्जीक्यूटिव होते हैं, और लेजिस्लेटिव का मतलब होता है पूरी पार्लियामेंट लेजिस्लेटिव है, और फिर जुडिशरी यानी स्टेट के तीन पार्ट होते हैं, executive, legislative and judiciary, sorry not judiciary, ठीक है ना। तो एक स्टेट के यानी इंडियन स्टेट के तीन पार्ट होते हैं, तीन पिलर्स होते हैं, जिसमें एक एग्जीक्यूटिव होता है, दूसरा लेजिस्लेटिव एंड तीसरा जुडिशरी होता है। तो इसमें लेजिस्लेटिव ये लॉ बना करके एग्जीक्यूटिव को ड्यूटी देती है कि now you run the country, क्योंकि उनको सबसे ज्यादा वोट्स मिले होते हैं, ठीक है ना, क्योंकि बीजेपी को सबसे ज्यादा वोट मिली है ना, BJP is the part of executive. और बाकी जो लोग पार्ट है, जो लोग जीत नहीं पाए हैं, हार गए हैं, या फिर जो पार्टी हार चुकी है वो पार्टी बैठेगी ऑपोजिशन में, जिनको वोट्स कम मिले हैं, ठीक है ना। तो जो लेजिस्लेटिव है वो जो हारी हुई पार्टी है, जो अपोजिशन की पार्टी है वो बैठेगी लेजिस्लेटिव में, और जो जीती हुई पार्टी है वो आ, आ, वो रूल्स फॉलो करेगी। कौन से रूल? जो लेजिस्लेटिव यानी कि पार्लियामेंट बनाती है, ठीक है ना। तो कोई भी एग्जीक्यूटिव एक्शन या लेजिस्लेटिव एक्शन कोई भी चाह के भी ये राइट टू प्राइवेसी जो है उसको ब्रीच नहीं कर सकती। पीपल के पास, लोगों के पास राइट टू प्राइवेसी होगी और वो आर्टिकल 21 के अंदर है, ठीक है। तो ये दो चीजें आपको समझनी है कि केस पुत्तास्वामी के अंदर राइट टू प्राइवेसी का इशू था और वहीं से राइट टू प्राइवेसी को फंडामेंटल राइट का स्टैंडर्ड दिया गया, और ये फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21 के अंदर। अब आर्टिकल 21 जो है, ठीक है ना, ये काफी इवॉल्व हुआ है स्टार्टिंग से लेकर के कुछ भी, क्योंकि जितने भी राइट्स थे वो ऑलरेडी मेंशन है, तो कुछ भी ऐसा नया आता है जिसको हम सुप्रीम कोर्ट यानी जुडिशरी चाहती है कि वो फंडामेंटल राइट का इशू बन जाए या पार्ट बन जाए, तो उसको क्या right to twenty sorry article 21 में ही डाला जाता है, और आर्टिकल 21 को काफ़ी ब्रॉड स्पेक्ट्रम में पढ़ा जाता है, उसको समझा जाता है, ताकि जैसे राइट टू एजुकेशन वगैरह ये सारे के सारे राइट आर्टिकल 21 के पार्ट बन जाते हैं, ठीक है ना।
तो इसलिए, और ये हमें पता है कि फंडामेंटल राइट जो है वो पार्ट थ्री का, यानी कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट थ्री का हिस्सा है, ठीक है। Then B N Shri Krishna committee जो है, एक कमेटी बनाई जाती है जब भी कोई ऐसा बड़ा इशू आता है सरकार के सामने तो वो एक कमेटी बनाती है जो इस इस मुद्दे पे यानी इस इशू पे कुछ फाइंडिंग्स देती है, उसके अकॉर्डिंग फिर जजमेंट दिए जाते हैं। तो बी एन श्री कृष्णा कमेटी जो है वो राइट टू प्राइवेसी से रिलेटेड है, ठीक है। Then all right personal data protection bill already parliament में फिर से आ चुका है तो उस पर अगर कुछ अपडेट होता है तो फिर से इसको लेके आएँगे। Then काला नमक राइस, ये एक नई राइस की वैरायटी है जिसको जीआई टैग दिया गया है, राइट। ये उत्तर प्रदेश के तराई रीजन में, यानी कि यहाँ पे लिखा नहीं है, कहीं पे होगा, तराई रीजन, उत्तर प्रदेश का तराई रीजन यानी कि जो नेपाल से जो मिला हुआ, जो जुड़ता हुआ एरिया है वो और उत्तर प्रदेश का एरिया, उन दोनों एरिया में, उस एरिया में इसकी क्रॉपिंग होती है, ठीक है ना, कल्टीवेशन होती है। इसके दो है, दो वैरायटी है, पूसा नरेंद्र काला नमक एंड पूसा नरेंद्र काला नमक one six three eight one six five two, जो कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हमें ये समझना है कि जो दो, जो दो ड्वार्फ वेराइटीज हैं काला नमक राइस की, उसमें दो है हमारे पास, और उन दोनों को उत्तर प्रदेश के तराई रीजन में यानी नेपाल उत्तर प्रदेश के रीजन में इसको ग्रो किया जाता है, इनको, इनकी कल्टीवेशन होती है, ठीक है ना। इसकी ब्लैक हस्क होती है, यानी कि इसका जो छिलका होगा वो काले रंग का होता है, ठीक है ना। और ये बुद्धा के टाइम से ही उस एरिया में है ऑलरेडी, तो उसको फिर से इन्होंने A I I A R I यानी कि इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने इसको इम्प्रूव करने की कोशिश करी है, राइट। अब हम ये समझते हैं, एक देखते हैं और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें इसके, इससे रिलेटेड कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, यानी ये हर ए, पूरे एक कंट्री में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो है वो चल रहा है। और आप देखेंगे कि अलग अलग रेलवे स्टेशन पे जाएँ तो वहाँ पे रेलवे स्टेशन पे उस डिस्ट्रिक्ट की जो पर्टिकुलर कोई ऐसी प्रोडक्ट है वो रेलवे स्टेशन पे रखी होती है बेचने के लिए, ताकि लोग जो ट्रैवल करते हैं वो खरीद पाएँ, तो या फिर बाहर से जो लोग आते हैं वो उससे फेमिलियर हो पाएँ, ठीक है ना। तो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये है और इसी के अंदर इसको भी डाला गया है। सिद्धार्थनगर जो यूपी का एरिया है उसके अंदर इसकी कल्टीवेशन की जाएगी। Then eleven district of Terai region, ठीक है, ये uh, इसको जीआई टैग भी दिया गया है और जीआई टैग दिया जाता है अगर किसी लोकेशन से रिलेटेड, किसी पर्टिकुलर लोकेशन से रिलेटेड कोई ऐसी प्रोडक्ट है जिसकी कोई एक पर्टिकुलर एक स्पेशलिटी है उस लोकेशन से रिलेटेड, तो उसको जीआई टैग दिया जाता है, राइट। जीआई टैग जो है वो डब्ल्यू टी ओ का ही इनिशिएटिव है, उसके अंदर पूरे वर्ल्ड में से जीआई टैग दिए जाते हैं, अलग अलग कंट्रीज ये जीआई टैग अपने अपने प्रोडक्ट्स को देती है। देन फार्मर्स को क्या बेनिफिट होगी, तो इसमें क्या विदाउट फर्टिलाइजर एंड पेस्टिसाइड इसको ग्रो किया जा सकता है, तो ये फार्मर्स के लिए बहुत अच्छी बात है कि इसमें फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स की जो यूज़ है वो काफ़ी कम हो जाएगी। इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी है, जैसे कार्डियोवास्कुलर डिजीज में ये हेल्प करेगा, स्किन केयर में ये हेल्प करेगा, अल्जाइमर डिजीज में ये हेल्प करेगा, और इसमें आयरन एंड जिंक काफ़ी मात्रा में पाई जाती है, राइट। तो ये सारे इसके बेनिफिट्स हैं।
देन है जीएम मस्टर्ड, ये एक नई वैरायटी है जो जीईएसी यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी, ये ऐसी बॉडी है जो ये डिसाइड करती है कि कौन सी जीआई जीएम प्रोडक्ट यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड प्रोडक्ट को कल्टीवेशन यानी कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए अलाउ किया जाएगा। ये डिसीजन जो है वो जीईएसी का ही होता है और ये minister of environment and forest and climate change के अंदर ही आता है, राइट। अब इसमें जो जीएम क्रॉप है वो जीएम क्रॉप इसलिए आती है क्योंकि जो फर्स्ट, क्योंकि ऐसा, ऐसी ज़रूरत क्यों पड़ी कि हम मस्टर्ड को जेनेटिकली मॉडिफाइड क्यों कर रहे हैं, वो रीज़न इसलिए क्योंकि हम जो हमारा ऑयल है, जो एडिबल ऑयल है, उसका बहुत बड़ा हिस्सा हम इंपोर्ट करते हैं, ठीक है ना, इंपोर्ट करते हैं और वो उसमें से सबसे ज़्यादा हिस्सा होता है पाम ऑयल का, और पाम ऑयल जो सबसे ज़्यादा हिस्सा, जो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है वो इंडोनेशिया है, ठीक है ना। तो इंडियन इंडोनेशिया से ही हमें मंगाना पड़ेगा, फिर उसमें हमारा फॉरेन एक्सचेंज खर्च होता है। तो हमारा फॉरेन एक्सचेंज खर्च ना हो और हमारे को उसमें सेल्फ डिपेंडेंसी हो, इसके लिए हमने ये जो जीएम प्रोडक्ट लाने की कोशिश कर रहे हैं यानी मस्टर्ड की, वो उसके पीछे का जो रीज़न है वो यही है, राइट। अब इसके पीछे हम देख लेते हैं कि जीएम जब प्रोडक्ट है वो कौन-कौन से हैं और उसके पीछे क्या-क्या और बातें हैं। पहली बात जो हमने सबसे पहला जो जीएम प्रोडक्ट कल्टीवेशन के लिए अलाउ किया था कमर्शियल कल्टीवेशन के लिए, वो था बीटी कॉटन, ठीक है ना। बीटी कॉटन इसको भी जीईएसी ने अलाउ किया था और उसके अंदर ये इसको एक्चुअली एक बॉल वर्म अटैक, एक वॉर्म होती है जो इस कॉटन के जो प्रोडक्शन है यानी क्रॉप है उसको बर्बाद कर देती है, उससे लड़ने के लिए ये बीटी कॉटन को लाया गया था, राइट। इसमें यूएस की एक कंपनी है मोनसांटो जिसने काफ़ी इन्वेस्टमेंट की थी और उसी की वजह से उसके साथ मिलकर के ये किया गया था। इसमें जब भी जीएम जेनेटिकली मॉडिफाइड प्रोडक्ट्स की बात होती है, क्रॉप्स की बात होती है, उसमें एक मार्केट भी इन्वॉल्व होता है क्योंकि इसमें इनको फ़ायदा होता है, क्योंकि जो जेनेटिकली मॉडिफाइड जो क्रॉप्स होंगी वो एक्चुअली से एक, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि वो स्टेराइल होती है, उनको फिर से हम उसी बीज को, जैसे गेहूँ की खेती अगर हम करते हैं तो सेम गेहूँ को फिर से हम खेत में डाल करके उससे गेहूँ उगा सकते हैं, खेत गेहूँ की खेती कर सकते हैं। पर जो जेनेटिकली मॉडिफाइड होते हैं उसके जो बीज होते हैं वो स्टेराइल होते हैं, यानी हर बार फार्मर्स को नई बीज खरीदनी होगी, तो उससे क्या उनकी लागत बढ़ती है और फिर उनकी डिपेंडेंसी बढ़ती है, उनकी डिपेंडेंसी बढ़ेगी मल्टीनेशनल कंपनीज के ऊपर। मल्टीनेशनल कंपनीज जो है अगर फार्मर्स को अगर कंट्रोल कर ले, यानी कि उसको उसके इन्वेस्टमेंट को कंट्रोल कर ले, तो उनका बिजनेस जो है वो काफ़ी प्रॉफिटेबल हो जाता है, क्योंकि हर बार अब फार्मर्स जो है वो उन पे डिपेंडेंट हो जाएंगे और इस तरीके से जो उनकी डिपेंडेंसी बढ़ेगी तो फार्मर्स को अच्छे तरीके से एक्सप्लॉइट किया जा सकता है। आप इसको समझ सकते हैं उस कॉन्टेक्स्ट में जब लैंड रेवेन्यू सिस्टम जब अंग्रेज यहाँ पे चलाते थे तो उस समय भी एक, एक पार्ट जो था क्रॉपिंग का वो ले लेते थे वो अंग्रेज या फिर जो मुगल थे यहाँ पे वो भी।
अभी वो ऐसा नहीं कर सकते, इसलिए वो उन्होंने दूसरा तरीका अपनाया है कि वो जीएम क्रॉप्स को प्रमोट करते हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि जीएम क्रॉप जब प्रमोट करेंगे तो उसके बीज को वो कंट्रोल कर सकते हैं कि उसके बीज के अंदर क्या प्रॉपर्टी होगी, क्या प्रॉपर्टी नहीं होगी। तो जियो जो मस्टर्ड आएगा वो जेनेटिकली स्टेराइल होगा, ठीक है ना। तो उससे दूसरी, उसको फिर से हम खेत में डाल करके दूसरा दोबारा उसको पैदा नहीं कर सकते। और इसीलिए इसमें जो मल्टीनेशनल कंपनीज है वो बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करती है मीडिया को मैनिपुलेट करने में और गवर्नमेंट्स को मैनिपुलेट करने में भी, ताकि उसको उनका फ़ायदा बना रहे, राइट। तो इसमें मोनसेंटो था और इसमें अभी जो इस बार जो हमने बनाया है जेनेटिकली मॉडिफाइड जीएम क्रॉप जो है, ये हमारा इंडिजिनसली डेवलप्ड है, ये होम ग्रोन है और इसमें कोई बाहर की कंपनी जो है वो पैसा नहीं डाल रही है, पर हो सकता है कि बाद में बाहर की कंपनी इसमें पैसा डाले और वो अपना बीज बना के दे, जो जीएम मस्टर्ड है हमारा उसको बना के दे, ऐसा हो सकता है, पर अभी तो ऐसा कुछ नहीं है। ये हमारा होम ग्रोन यानी कि इंडिजिनसली डेवलप्ड सीड है ये, राइट। देन हम जीएम मस्टर्ड के बारे में देखें तो इसको डी एम एच इलेवन भी इसका नाम दिया गया है, धारा मस्टर्ड इलेवन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है जिसको हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। और ये हर्बिसाइड टॉलरेंट होगा, यानी कि घास फूस से इसको दिक्कत नहीं होगी, ये आसानी से ग्रो कर पाएगा, ठीक है ना। इसके दो, इसमें दो एलियन जीन्स है जिसमें बार्नेस एंड बास्टर, ये दो एलियन जीन्स है जो इनके अंदर डाल के इसको हर्बिसाइड टॉलरेंट बनाया गया है, राइट। देन ओके, तो ये थी हमारी जीएम मस्टर्ड के बारे में। इसका जो हमने नाम देखा वो डी एम एच इलेवन यानी कि धारा मस्टर्ड हाइब्रिड इलेवन इसका नाम है। और ये होम ग्रोन है, यानी कि ये किसी बाहर की किसी कंपनी का इसमें कोई रोल नहीं है, इसके इंडिजिनसली ये डेवलप किया गया है, राइट। एंड इसके अंदर जो एलियन जीन्स डाले गए हैं उसको बार्नेस बार्नेस एंड बास्टर इसका दो वो उनका नाम है, और ये जेनेटिक ये हर्बिसाइड टॉलरेंट है, राइट। तो ये हमने देख लिया। देन इंडियन करेंसी के ऊपर जो बात अभी हमने कही थी कि लॉर्ड गणेश और लक्ष्मी की जो गॉडेस लक्ष्मी की फोटो की बात कही थी श्री अरविंद केजरीवाल ने, तो उसमें उससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं, जैसे कि आरबीआई। अब आरबीआई एक्चुअली क्या है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है और हमें पता है कि आरबीआई की कोई स्टैट्यूटरी बॉडी होती है तो उसकी जो एग्जिस्टेंस होती है वो आती है किसी न किसी एक्ट से, ठीक है ना, जब स्टैट्यूटरी बॉडी होती है। और अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो उसकी जो एग्जिस्टेंस आती है वो आती है कॉन्स्टिट्यूशन से। तो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में आरबीआई के बारे में कुछ नहीं लिखा गया है, पर एक एक्ट है आरबीआई एक्ट 1934, उसके में उसमें आरबीआई के बारे में सब कुछ लिखा हुआ है। तो आरबीआई को ही सोल जो राइट है वो नोट प्रिंटिंग का वो आरबीआई के पास है, right, except one rupee note जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रिंट करती है, पर अब वो एक्टिव यानी कि सर्कुलेशन में है नहीं, तो जो भी सारे नोट्स प्रिंट करती है वो आरबीआई को, उसका नोट, उसका जो राइट है नोट प्रिंटिंग का वो आरबीआई के पास है, राइट। तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है।
देन जो कॉइन्स मिंट होते हैं, जो कॉइन्स जहाँ पे जिस फैक्ट्री में कॉइन हमारी बनाई जाती है, वो चार हमारी है, मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता एंड नोएडा, इन चार जगहों पे कॉइन्स मिंटिंग की जाती है, राइट। देन हमारे पास कुछ ऐसे अलग अलग नोट्स सीरीज हैं जो कि 1996 सीरीज में है, जो महात्मा गांधी, यानी कि 1996 के पहले गांधी जी की फोटो नहीं हुआ करती थी नोट्स पे, 1996 के बाद आई है। देन 2005 में भी नोट्स इम्प्रूव किए, मतलब उनको चेंज किया गया है उनके डिज़ाइन को, एंड 2016 में भी फिर से डिज़ाइन चेंज किया गया है। तो ये तीन ऐसे सीरीज है। पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि नोट प्रिंटिंग का जो राइट है वो आरबीआई के पास है, और चार मिंटिंग मिंटिंग फैक्ट्रीज कह सकते हैं, कॉइन मिंटिंग फैक्ट्रीज, जो कि मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता एंड नोएडा ऐसे चार जगहों पे है कॉइन कॉइन मिंटिंग के लिए। अब ये इसके चार जगह वो इसलिए क्योंकि एक मुंबई है तो वेस्ट को कवर कर लेगा, हैदराबाद है तो साउथ को, कोलकाता है तो ईस्ट को, और नोएडा है तो सेंट्रल इंडिया को ये कवर कर लेगा, इसलिए चार अलग अलग जगहों पे कॉइन की मिंटिंग होती है, राइट। देन पोलियो इराडिकेशन। अब सीन क्या है कि 2014 में इंडिया को पोलियो फ्री डिक्लेयर कर दिया गया था, ठीक है ना, यानी कि 2011 से लेकर के 2014 तक में कोई भी पोलियो के केसेस नहीं आए थे, राइट। तो इंडिया ने इंडिया को पोलियो फ्री डिक्लेयर कर दिया था डब्ल्यू एच ओ ने। लेकिन अभी क्या हुआ है कि 2022 में अभी तक में लाइक 175 ऐसे कुछ केसेस आ चुके हैं ऑलरेडी पोलियो के। तो इसको लेकर के गवर्नमेंट जो है वो फिर से सक्रिय हो गई है कि पोलियो का ऐसा केस अगर बढ़ने लगे, इसका मतलब है कि पोलियो वायरस फिर से आ चुका है, राइट। तो इसके लिए फिर यहाँ पे बर्लिन में एक मीटिंग हुई है जिसके अंदर 2022 से 2026 तक में पोलियो को इरेडिकेट करने के फिर से जो ग्लोबल स्ट्रेटजी बनाई जा रही है, ठीक है ना, उसमें ये 2022 से 2026 के बीच में पोलियो को फिर से इरेडिकेट करने की बात चल रही है। अब हम कुछ पोलियो के बारे में जान लेते हैं। तो ये एक वायरल इन्फेक्शन है, एक वायरस की वजह से होता है। कभी-कभी ये भी पूछा जा सकता है कि पोलियो जो है वो किस वजह से होता है, वायरस या बैक्टीरिया। तो ये हमें पता होना चाहिए कि पोलियो जो है वो वायरस की वजह से होता है। उस वायरस के तीन, यानी वायरस है तो ऑब्वियसली उसके अंदर आरएनए होगा या डीएनए होगा, कुछ भी हो सकता है। तो उसके अंदर ऐसे तीन टाइप के जो आरएनए स्ट्रेन है या फिर डीएनए स्ट्रेन है वो ऐसे पाए जाते हैं, वन टू एंड थ्री, तीन ऐसे टाइप्स हैं पोलियो वायरस के। देन ये पर्सन टू पर्सन ये ये कम्युनिकेट हो सकते हैं, यानी कम्युनिकेबल डिजीज है। और इसमें फीकल ओरल रूट, इसका मतलब होता है कि ये जो जो एक्सक्रीटा है उससे, और जो सपोज एक पर्सन है जिसने एक्सक्रीट किया है और उसके बाद कोई ऐसा, ये एक्सक्रीटा जो है वो किसी तरीके से दूसरे पर्सन के फूड चेन या वाटर चेन के थ्रू, वाटर या फूड के थ्रू उसके फूड में पहुंच जाता है। तो इसका मतलब जो है वो ये, वो ये ऐसे, वो इस वजह से हो सकता है कि यहाँ पे कोई मक्खी बैठी है, यहाँ से उड़ के जाती है और यहाँ पे इसके खाने पे बैठ जाती है, तो <clears throat> साफ खाना और साफ पानी न पीने की वजह से ही ये पोलियो जो है वो ट्रांसमिट होता है, राइट, एक बंदे से दूसरे बंदे में, कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर। ये बच्चों को ज़्यादा अफेक्ट करता है, पाँच साल से छोटे बच्चे को, इंटेस्टाइन में मल्टीप्लाई होता है और वहीं से फिर नर्वस सिस्टम को ये अटैक करता है। इसलिए हम देखते हैं कि पोलियो में जो बॉडी जो है वो एक, जो एक पार्ट अंग होती है, किसी बॉडी का पार्ट जो होती है वो फंक्शन करना बंद कर देती है, यानी ब्लड सप्लाई वहाँ पे रुक जाता है, क्योंकि वो जो नर्व्स है वो फिर आ, काम करना बंद कर देते हैं, तो नर्व सिस्टम को वो नर्वस सिस्टम को वो अटैक करता है और पैरालिसिस में वो उस बॉडी के पार्ट को पैरालिसिस हो जाती है, राइट। तो ये होता है हमारा polio, right. Then symptoms vaccine, हमारे पास दो वैक्सीन है, Oreo oral vaccine and injectable vaccine दोनों है हमारे पास। इंडिया में को 2014 में ये uh, इसमें जीरो केस डिक्लेयर किया गया था डब्ल्यू एच ओ ने, लेकिन फिर से ये कॉज ऑफ कंसर्न हो गया है क्योंकि फिर से हमें पोलियो के केसेस देखने को मिल रहे हैं। देन हमें नाविक के बारे में जानना चाहिए क्योंकि ये अक्सर न्यूज़ में तो हैं ही अभी, और साथ ही साथ ये हमारा अपना जीपीएस सिस्टम है, जीपीएस नहीं रीजनल पोजिशनिंग सिस्टम है एक्चुअली, क्योंकि रीजनल है ये ग्लो, जैसे जीपीएस जो है अमेरिका का वो ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है, पूरे अर्थ को कवर करता है, पर ये एक रीजनल पोजिशनिंग सिस्टम है जो पूरे अर्थ को कवर नहीं करता है। इंडिया की बाउंड्री के, सपोज ये इंडिया है तो ये इंडिया की बाउंड्री के 1500 किलोमीटर तक, ठीक है ना, 1500 किलोमीटर तक ही कवर करता है। ये पूरा रीजनल, ये पूरा आ, आ, हम कह सकते हैं पूरा ग्लोब कवर नहीं करता। इसके अंदर सेवन एट सैटेलाइट्स हैं एक्चुअली, जिसमें सात जो है वो हमेशा काम करते रहते हैं, चार जो है वो जियो स्टेशनरी, चार जो है वो जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट्स में है, और इसमें से लेकिन एक साथ सात काम करते हैं, सात आठवां काम नहीं करता, आठवें को एज ए बैकअप रखा जाता है, right. There are eight satellites, however only seven remain active, सिर्फ सात ही एक साथ काम करते हैं। तीन उसमें आधे आधे यानी तीन, यानी कि जियो स्टेशनरी में तीन, सॉरी चार जियो स्टेशनरी में, चार जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में रहते हैं। अब जियो स्टेशनरी जियो सिंक्रोनस के बारे में पता होना चाहिए कि जो जियो स्टेशनरी है वो अर्थ के ठीक ऊपर, सॉरी इक्वेटर के ठीक ऊपर होगा, छत्तीस हजार किलोमीटर पे इक्वेटर के ठीक ऊपर। जियो सिंक्रोनस जो है वो कहीं भी हो सकता है, लेकिन वो सेम जगह को फोकस करेगा। काम सेम करते हैं दोनों के दोनों, पर उनकी पोजीशन अलग अलग होती है। और जियो सिंक्रोनस जो होती है उनकी हाइट भी कुछ भी हो सकती है, जरूरी नहीं कि वो थर्टी सिक्स थाउजेंड किलोमीटर ही हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो यूज है पोटेंशियल, अब इसमें आ, इसमें आ, हमने थर्ड ट्वेंटी थर्टीन में इसका फर्स्ट सैटेलाइट भेजा था एंड ट्वेंटी एटीन, ट्वेंटी एटीन में इसकी जो लास्ट सैटेलाइट है वो भेजी थी हमने, एट्थ वाली सैटेलाइट हमने ट्वेंटी एटीन में भेज के अपने हमने पूरा अपना सिस्टम पूरा कर लिया है। इसका यूज़ क्या है, इसमें नेविगेशन के लिए काम आएगा, ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए काम आएगा, उसके बाद मैपिंग में काम आएगा, प्रिसाइज टाइमिंग में काम आएगा, और बहुत सारे इंटीग्रेशन विथ मोबाइल फोन्स, बहुत सारी कुछ इसके वेराइटी ऑफ काम है, फंक्शंस हैं और बेनिफिट्स हैं। और ये स्पेशली ये दो तरह के डेटा देगा, एक तो पब्लिक के लिए और एक आर्मी के लिए। आर्मी के लिए जो होगा वो रिस्ट्रिक्टेड होगा और जो पब्लिक के लिए होगा वो ओपन होगा, राइट। अब इंडिया जो है ऐसी फाइव ऐसी कंट्रीज है जिसके पास अपना नेविगेशन सिस्टम है और उसमें इंडिया भी एक है। चार वो हैं जिनके पास ग्लोबल है, जैसे कि जीपीएस यूएस का है, ग्लोनस जो है वो रशिया का है, गैलीलियो यूरोपियन यूनियन का है एंड बाउड्यू जो है वो चाइना का है, राइट। इसमें से दो रीजनल है, जिसमें एक इंडिया का हो गया नाविक और दूसरा जापान का है क्यूजेड एस एस। ये दो रीजनल है जो इंडिया के सॉरी इंडिया के अलावा एक रीजनल जापान के पास है, एक रीजनल इंडिया के पास है और चार जो है ये ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम देते हैं, राइट। इसमें से यहाँ पे 1500 किलोमीटर दिखाया गया कि बाउंड्री के 1500 किलोमीटर तक ये कवर करेगा, यानी कुछ इस तरीके से इतना बड़ा एरिया जो है वो ऐसे कवर कर सकता है, राइट। उसके बाद जेम्स वेब टेलीस्कोप है, तो ये टेलीस्कोप अभी लास्ट ईयर ही ये इंस्टॉल किया गया है और ये हबल टेलीस्कोप का सक्सेसर है, राइट। और इसने ये जो पिक्चर हम देख रहे हैं ये ये इसी को कहते हैं पिलर्स ऑफ क्रिएशन, राइट। ये इन्होंने इसने जेम्स वेब टेलीस्कोप जो है इसने ये वो पिक्चर ली है, तो इसलिए ये हमें पता होना चाहिए कि पिलर्स ऑफ क्रिएशन जो है एटलीस्ट वो किससे रिलेटेड है, वो किस बात से रिलेटेड है। तो ये हमारे जो सेलेस्टियल बॉडीज हैं उससे रिलेटेड है और जेम्स वेब टेलीस्कोप ने इसका इसकी पिक्चर ली है, राइट। देन यस, ये इतना काफ़ी है इसके लिए। और ये जो हमारा हबल टेलीस्कोप था उसका ये सक्सेसर है जेम्स वेब टेलीस्कोप। एक और चीज़ है कि इस जो आ, हमने जेम्स वेब टेलीस्कोप जो इंस्टॉल किया है उसके अंदर हमने नहीं किया इनफैक्ट, इसमें यूरोपियन स्पेस एजेंसी यानी ESA, कैनेडियन स्पेस एजेंसी और नासा, इन सब तीनों ने मिलकर के ये बनाया है और इसको लॉन्च किया है। इट इज करंटली पॉइंट, इसको इसको जो जो पॉइंट किया, इसको जो इंस्टॉल किया गया है वो एल टू पॉइंट पे, यानी लैग्रेंज पॉइंट एल टू है। और ये लैग्रेंज पॉइंट जो है वो एक्चुअली ऐसा पॉइंट होता है सन और अर्थ के बीच में जहाँ इन दोनों की जो ग्रेविटेशनल पुल है वो अगर वहाँ पे, यानी कि वहाँ पे हम अगर किसी ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं तो उसको मेंटेन करने के लिए हमें लीस्ट एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि वो उन दोनों के ग्रेविटेशनल पुल के वहाँ पे ग्रेविटेशनल पुल जो है वो बैलेंस हो जाता है और इसलिए वो उस पॉइंट पे हम स्टेबल करके अपनी किसी भी इक्विपमेंट को प्लेस कर सकते हैं। ऐसे चार पॉइंट्स होते हैं, ठीक है। देन ठीक है, इसमें कोई ज़्यादा और इम्पोर्टेंट चीज़ है नहीं। देन इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स की अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली ये इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स क्या है कि इलेक्ट्रोल जो पार्टीज होती हैं, जो पार्टीज इलेक्शन लड़ती हैं, उनको फंडिंग की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि उनको पैसा चाहिए इलेक्शन लड़ने के लिए। तो वो क्या लोग पब्लिक से पैसा लेती है तो उसको कोई भी पैसा दे सकता है। पर पहले ये बात होती थी कि लोग अपनी ब्लैक मनी पॉलिटिकल पार्टीज को देते थे, जिनके पास अगर कोई सपोज कोई मिनिस्टर है या कोई बिजनेसमैन है तो अपनी ब्लैक मनी वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को देते थे कि अभी आप ले लो, इसको खर्च कर लो, और जब आप इलेक्शन जीत जाओगे तो फिर वो ब्लैक मनी हमारे को व्हाइट मनी के फॉर्म में या फिर किसी फेवर के फॉर्म में हमें दे देना। तो ये एक करप्शन का एक विशियस साइकिल क्रिएट करता था। उससे निपटने के लिए अभी इलेक्ट्रोल बॉन्ड्स लाई गई, लाई है सरकार ने।
इसको टाइम हो गया, ये अभी नहीं है, काफ़ी पुराना हो चुका है, पर फिर भी हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये थाउजेंड, टेन थाउजेंड, एक लाख, दस लाख, एक करोड़, मतलब ये टेन थाउजेंड के मल्टीपल में ये हम इशू कर सकते हैं, ठीक है ना, इसमें उससे कम में नहीं हो सकता। वन थाउजेंड के मल्टीपल में, सॉरी नॉट टेन थाउजेंड, पर एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख, एक करोड़, इस तरीके से विदाउट एनी मैक्सिमम लिमिट। इसमें कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, आप जितना पैसा चाहें आप जमा कर सकते हैं किसी पॉलिटिकल पार्टी के फंड में। अब ये इसकी क्या है, एक और जो स्पेशलिटी है वो ये है कि सिर्फ एक ही बैंक है और वो सरकार ऐसे स्पेसिफाई करती है कि एक अभी करेंटली एसबीआई है जिसकी एक ब्रांच होगी, उसमें ही आप पैसा जमा कर सकते हैं, और पैसा जमा करने वाले को और कौन किसने पैसा दिया है ये पॉलिटिकल पार्टी को पता नहीं चलेगा। पर वो अलग बात है कि पॉलिटिकल पार्टी जो है वो आसानी से एसबीआई से वो डेटा निकाल सकती है, क्योंकि एसबीआई जब पैसा ले रहा है तो उसको तो पता है कि किसने पैसा जमा किया है, ठीक है। तो जो पार्टी पावर में होगी वो तो आसानी से निकाल लेगी ये डिटेल कि किसने कितने पैसे दिए हैं। पर ये हमें बताने के लिए है कि इसके अंदर ट्रांस ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए ये काम, ये स्टेप लिया गया है, ठीक है। देन फास्टर, ये एक सुप्रीम कोर्ट की एक ये इनिशिएटिव है। अब इसमें सीन क्या है कि सपोज किसी को बेल देना है, राइट, और बेल देना है तो सुप्रीम कोर्ट ने एक सपोज किसी सुप्रीम कोर्ट ही नहीं किसी भी कोर्ट ने, सपोज हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट या किसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने भी एक ऐसा जजमेंट दिया कि ठीक है अब उस बंदे को बेल मिल जाना चाहिए, ठीक है ना। पर वो बेल का ऑर्डर पहुँचना चाहिए जेल जेलर के पास, जेल अथॉरिटी के पास, तभी तो वो छोड़ेंगे उसको, अदरवाइज तो छोड़ेंगे नहीं। तो बेल ऑर्डर वहाँ तक पहुँचने में इट टेक्स टाइम. तो वो कभी कभी क्या होता है कि वो एक दो दिन तीन दिन ऐसे रह जाते हैं, तो एक्स्ट्रा वो बंदा जेल में रह जाता है। तो बेल तुरंत मिल जाए, जैसे ही ऑर्डर यहाँ पे पास हुआ इलेक्ट्रॉनिकली वो ऑर्डर जो है वो ट्रांसफर किया जाएगा जेल अथॉरिटी को, जेल अथॉरिटी उसको इमीडिएटली छोड़ देंगे। उसके लिए ये फास्टर जो है, fast and secure transmission of electronic records, ये इनिशिएटिव शुरू की गई है। सीजेआई हमारे chief justice of India launch launch the digital platform Faster, जिसकी वजह से जो बेल है वो ईजिली, जो भी ऑर्डर होगा, नॉट ओनली बेल, जो भी ऑर्डर होगा वो इमीडिएटली पहुँच जाएगा कंसर्न अथॉरिटीज को, इमीडिएटली पहुँच जाएगा, और वो एक कम्युनिकेशन चैनल है, राइट। तो इससे जो जो जस्टिस डिलीवरी का जो काम है वो फास्टर हो जाएगा कंपेयर टू जो ये पहले था, राइट, क्योंकि उसमें पहले हमें टाइम लगता था। ये क्वेश्चन है जो कि हमने ले लिया है, तो नाइन्थ शेड्यूल से लेकर के। The ninth schedule was introduced in the constitution during which during the prime ministership of, ये 2019 का ये क्वेश्चन पूछा गया है पिछली बार का, ठीक है ना। तो ये हमें पता होना चाहिए कि जो नाइन्थ शेड्यूल आया है वो 1951 में आया था, जब उस समय हमारे पास प्रोविजनल पार्लियामेंट थी।
ठीक है ना? प्रोविजनल पार्लियामेंट थी, यानी कि जो जनरल इलेक्शन था, फर्स्ट जनरल इलेक्शन जो 1951 से 1952 के बीच में चला था, वो तब तक कंडक्ट नहीं किया गया था, राइट। तो उस समय जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे वो तो प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ही थे, तो इसका राइट आंसर जो है वो जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा। तो इस तरीके के सिंपल क्वेश्चन भी पूछते हैं UPSC में, और ऐसे क्वेश्चन फिर से भी पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए ऐसे क्वेश्चंस के लिए हमें थोड़ा रेडी रहना चाहिए। तो ये थे हमारे इस फर्स्ट फर्स्ट लेक्चर का, ये फर्स्ट लेक्चर था हमारा। बाकी जो टॉपिक्स होंगे वो सेकंड एंड थर्ड लेक्चर्स में आएंगे। तो I see you in in the second lecture and third lectures. Okay, see you, bye bye.